आधार की अनिवार्यता को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बुद्वार को बड़ा फैसला स्माया हाला कि कोर्ट ने आधार की व्यादिता को तो बरकरार रखा है लेकिन इसके साथ ही ये भी साफ कर दिया है कि आधार कहा जरूरी है और कहा जरूरी नहीं है इतना ही नहीं कोट ने कुछ मामलों में आधार की अनिवारिता को सीरे से खारिज किया है तो आईए जानते हैं आधार को लेकर सुप्रीम कोट के उस फैसले के बारे में जिन्हें जानना आपके लिए बेहस जरूरी है नमबर एक, स्कूलों में आधार की अनिवारिता खत्न आधार पर अपना फैसला सुनाते वग, कोड ने दो टूक कह दिया कि स्कूलों में दाखले के लिए आधार अनिवारियन नहीं रहेगा कोड ने कहा कि 6-14 साल के बच्चों को आधार ना होने की वज़े से सर्व शिक्षा अभियान जैसे लाब से वंचितना किया जाए बच्चों का आधार बनाने के लिए अभिवावा की इजाज़त जरूरी है जबकि वैस्क होने के बाद वो आधार को लेकर खुद तै कर सकता है अगर आपको मोबाइल कमपनियों के और से अपने नमबर को आधार से लिंक कराने के मैसेज आ रहे थे तो आप आपको इस से हमेशा के लिए छुटकारा मिलने वाला है क्योंकि सुप्रीम कोट ने आधार से मोबाइल को लिंक करने के अनिवारता खत्म कर दी है कोट ने मोबाइल नमबर को आधार से लिंक करने को एव सम्मेधानिक बताया है नमबर तीन बैंक से आधार लिंक जरूरी नहीं मोबाइल नमबर की तरह है अब बैंक अकाउंट को भी आधार से लिंक कराने की अनिवारिता खत्म हो गई है सुप्रीम कोर्ट ने इसे भी सम्मिधान के खलाब करा दिया कोर्ट के इस फैसले से उन लोगों को बड़ी राहत मिली है जिन्होंने अभी तक अपने बैंक अकाउंट को आधार से लिंक नहीं कराया है सुप्रीम कोर्ट ने CBSC, NEET और UGC आधार को गैर ज़रूरी करार दिया कोर्ट ने कहा कि अगर CBSC, NEET, UGC आधार को ज़रूरी बनाते हैं तो ये गलत है और वो ऐसा नहीं कर सकते हैं नमबर पांच, नीजी कंपनिया आधार नहीं मांग सकती कोर्ट के इस फैसले के बाद अब कोई भी प्राइवेट कंपनी आपसे आधार नहीं मांग सकती है कोर्ट के फैसले के बाद अब प्राइवेट पार्टी आपका डेटा नहीं देख सकती है एंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट